Hello everyone, how are you? Hope you will be fine. So student, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RAJARSHEE CLASSES में। तो आज हम लेके आए हैं एट स्टैंडर्ड साइंस का चैप्टर नंबर एट POLLUTION। तो इसका ये जो है फर्स्ट पार्ट है। ओके, तो अब तक अगर आपने इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे कीजिए और बेल बटन पर भी क्लिक करना मत भूलिए, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं lesson number eight, POLLUTION। Okay, so you see here there is given three pictures. पहले जो पिक्चर है उसमें क्या दिया है कि फैक्ट्री का जो वेस्ट है हम्म, वो हमको यहाँ पर दिख रहा है, हम्म, जो कि वेस्ट कहाँ पे जा रहा है, हमारे वाटर बॉडीज़ में जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट जो पिक्चर है वो आप देख रहे हो यहाँ पे, जो भी व्हीकल जा रहा है उसका जो धुआं है वो पूरा जो है एयर में फैल रहा है, जिससे कि एयर POLLUTION हो रहा है। नेक्स्ट थर्ड पिक्चर आप देख रहे हो यहाँ पे, जो भी इंडस्ट्रीज़ है उसका जो स्मोक है वो जो धुआं है वो भी जो है एयर में फैल रहा है, जिससे कि एयर POLLUTION हो रहा है। तो ये तीनों पिक्चर्स हमको क्या बता रहे हैं कि POLLUTION क्या है, जो वेस्ट है, जो हार्मफुल मटेरियल है जो हमारे नेचर में फैल रहा है, जिससे कि जो है POLLUTION हो रहा है। ठीक है, why this problems in environment may have been arises. तो ऐसे जो प्रॉब्लम्स है वो क्यों अराइज होते हैं हमारे जो भी एनवायरनमेंट में, तो ये क्यों हो रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हो ऊपर ही कि बहुत सारी जो फैक्ट्रीज है वो क्या कर रही है, पोल्यूटेंट्स जो है वो रिलीज़ कर रही है हवा में। देन व्हीकल्स दिख रहे हैं आपको, जो धुआं जो है टॉक्सिक पोल्यूट पोल्यूटेंट बोलते हैं उसे हम, वो जो है हवा में जा रहा है। नेक्स्ट आपने बिग फैक्ट्रीज का भी देखा जिसमें कि स्मोक जो है, जो पॉइजनस स्मोक जो निकलता है इंडस्ट्रीज से, वो भी जो है एयर में जो है फैल रहा है और जिससे POLLUTION हो रहा है। So that is the that is the problem. ये जो हमको दिख रहे हैं एनवायरनमेंट में जो है फैल रहे हैं, जिससे कि हमारा जो एनवायरनमेंट है वो प्रॉब्लम में आ रहा है। ठीक है, next what should be done to overcome this problems. और इससे अगर हमको बाहर निकलना है इन सब प्रॉब्लम से, तो हमें क्या करना पड़ेगा। तो ये जो एक्शंस हम देख रहे हैं, जो भी पोलूटेंट्स जो है हवा में या हमारे एनवायरनमेंट में फैल रहा है तो उसको कंट्रोल करने के पूरे कोशिश कंट्रोल करने की पूरी कोशिश जो है हमको करना पड़ेगा। ये जो आ, हमारे गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो कुछ भी नॉर्म्स और रूल्स दिए हैं तो उसको जो है इंडस्ट्रीज़ को फॉलो करना पड़ेगा जिससे कि ये पोल्यूशन जो है वो कम हो सकता है। ठीक है? तो नेक्स्ट जो है Uh, many problems have been arises on the uh, earth due to human interference in the nature. Hmm. तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स है ह्यूमन के इंटरफरेंस के वजह से भी जो है नेचर में हो रहे हैं। ठीक है? जैसे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारी जो जो हमारी जो धरती है उसमें जो है इंडस्ट्री दिन ब दिन दिन ब दिन जो है बढ़ते जा रही है। देन इंक्रीजिंग पॉपुलेशन हमारा जो पॉपुलेशन है वो भी जो है बढ़ रहा है और जिससे जो है बहुत सारे प्रॉब्लम अराइज हो रहे हैं पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से। देन माइनिंग है माइनिंग की वजह से भी जो है बहुत सारे प्रॉब्लम जो है ह्यूमन मतलब क्रिएट कर रहा है। देन ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन जो हमारा होता है वो भी जो है पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से वो भी बढ़ रहा है मतलब दिन ब दिन गाड़ियाँ बढ़ते जा रही है और उसका जो पॉइजनस धुआँ जो है वो हमारे नेचर में फैलते जा रहा है then indiscriminate use of pesticide and fertilizers are causing pollution on the earth और बहुत सारा पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइज़र्स जो है हमारे जो फार्म्स में जो है यूज़ हो रहा है और जिससे जो है हमारी लैंड भी जो है ख़राब हो रही है और जो है एयर पोल्यूशन भी हो रहा है उससे। So it is affecting human beings और इसका असर डायरेक्टली जो है ह्यूमन बीइंग पे हो रहा है, ठीक है? तो pollution. So what is pollution? Hmm, that is the question. Then contamination of a natural environment that will be harmful to ecosystem is called as pollution. Pollution क्या है? तो contamination of a natural environment, हमारा जो भी नेचुरल एनवायरनमेंट है जिसको कि कंटेमिनेट किया जा रहा है, मतलब उसको ख़राब किया जा रहा है, तो इससे क्या हो रहा है, हाँ, that will be harmful to ecosystem. जो हमारी इकोसिस्टम है, हाँ, मतलब हमारा जो एनवायरनमेंट है, हमारे एनवायरनमेंट में हमारे धरती पे रहने वाले बायोटिक अबायोटिक जो भी जीव जंतु जो है, तो उन पर भी जो है इसका असर होते जा रहा है। तो ये पूरा एनवायरनमेंट ख़राब होने की वजह से जो हमारे इकोसिस्टम में भी जो है बहुत ज़्यादा जो है हार्मफुल इफेक्ट्स हो रहा है। This is called as a pollution. Okay, so can you tell, there given two questions, where do you see the pollution around you? आपके आसपास में आप जो है पोल्यूशन कहाँ पर देखते हो? सो If you are living in a city तो so there is so much pollution in cities जैसे कि वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ है सिटीज़ में उसकी वजह से जो है एयर POLLUTION बहुत ज़्यादा हो रहा है, नॉइज़ POLLUTION भी वहाँ पर होता है, और जो भी इंडस्ट्रियल एरिया है जो रिवर बैंक के पास में होता है, तो रिवर बैंक भी जो है, रिवर भी जो आप अगर देखोगे तो वो भी जो है पोल्यूटेंट POLLUTION हो रहा है रिवर में भी, क्योंकि इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है पूरा वो जो है पानी में जा रहा है। लैंड POLLUTION हो रहा है किसकी वजह से, जो भी हमारा सॉलिड वेस्ट होता है ह्यूमन बींग्स का, दैट ऑल आर हम क्या कर रहे हैं, लैंड पे जो है जमा करके रख रहे हैं, जिससे कि लैंड हमारा जो है पोल्यूटेड हो रहा है। Then farms also polluted mm, uh, because of using uh, so much pesticide and fertilizers there. Mm. तो uh, इस वजह से जो है uh, हमारा uh, पूरा सराउंडिंग एरिया जो है uh, वो धीरे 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 जो है हो रहा है। ठीक है, how does the POLLUTION occur? तो POLLUTION कैसे होता है ये भी जो है अभी हमने बताया। तो और इसके बारे में और भी आगे हम पढ़ेंगे आगे लेसन में। ठीक है, then uh, first point is pollutant. Hmm. Factors affecting natural uh, functions of a ecosystem and causing harmful effect on abiotic and biotic factors are called as a pollutant. Hmm. अब pollutant क्या है? सो pollutant क्या है? जो भी फैक्टर्स है जो अफेक्ट कर रहे हैं हमारे इकोसिस्टम पर, तो इकोसिस्टम में क्या क्या आता है? Abiotic and biotic factors. Abiotic factors क्या होते हैं? तो अबायोटिक फैक्टर्स जो है वो एयर है, वाटर है, एयर है, वाटर है, देन मिनरल्स है, सॉइल्स है, ये जो, जो है, और भी सनलाइट है, ये जो है अबायोटिक फैक्टर्स है। अबायोटिक फैक्टर्स में और क्या आता है? ऑर्गेनिक सब्सटेंस और जो है इनऑर्गेनिक सब्सटेंस भी आते हैं। तो ये सभी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है, एयर है, वाटर है, मिनरल्स है, ये सभी जो है अफेक्ट हो रहा है, इस पे जो है अफेक्ट हो रहा है, ये हमारे इकोसिस्टम का पार्ट है। देन बायोटिक फैक्टर्स क्या है? तो बायोटिक फैक्टर्स है, अभी प्लांट है, प्लांट पर जो भी जी रहे हैं, जैसे कि ह्यूमन बींग्स है, एनिमल्स है, मतलब ऑल लिविंग थिंग्स जो है इस पे जो है प्लांट पे जी रहा है। और ये जो लिविंग थिंग जो है इसको और कोई जो है खा रहा है मतलब ये सब जो है जुड़े हुए हैं और जैसे ही लिविंग बीइंग मर जाता है, डेड हो जाता है, तो उस वो जो है डिकम्पोज हो जाना होना शुरू हो जाता है और जैसे ही वो डिकम्पोज हो जाता है तो माइक्रोब्स जो होते हैं वो उसे डिकम्पोज करते हैं और उसमें से जो भी फैक्टर्स बाहर रिलीज होते हैं लैंड में, तो वो लैंड से फिर से वो जो है रिपीट प्लांट में चले जाते हैं। तो इस तरह से जो है बायोटिक फैक्टर्स जो है हमारा हाँ, चलते रहता है। तो ये जो बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स है हमारे जो इकोसिस्टम का पार्ट है, तो ये जो है इस पे जो है हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं, ठीक है। तो जिस जो फैक्टर्स इफ़ेक्ट कर रहे हैं उसे क्या कहा जाता है? Pollutant. Okay, so pollutants makes the environment poisonous and unhealthy. और ये जो पोलूटेंट्स है वो हमारे जो एनवायरनमेंट को जो है पॉइजनस कर देता है और अनहेल्दी कर देता है, ठीक है। सो पोलूटेंट्स में भी नेचुरल और मैनमेड। अब ये पोलूटेंट के टू टाइप के होते हैं, एक नेचुरल होते हैं और एक manmade. So natural pollutants are destroyed in due course of a time by nature's rule. तो ये जो नेचुरल पोलूटेंट्स जो है वो हमारे नेचर को डिस्ट्रॉय करते हैं naturally, okay, by the time being, मतलब वो धीरे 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 जो है ये होते होते रहता है, लेकिन man made pollutants are not. Man made pollutants जो है तुरंत में क्विकली जो है वो हार्म कर हार्म कर देते हैं हमारे एनवायरनमेंट को। इसमें एक एग्जांपल हम अगर देंगे तो जैसे कि मैन मेड पोलूटेंट का एक एग्जांपल है, जैसे जापान में जो बॉम्ब गिरे थे, तो उसकी वजह से पूरा जो है मतलब ह्यूमन बीइंग से लेके तो एनिमल्स, प्लांट सब जो है डिस्ट्रॉय हो गए थे और उसका असर बहुत सालों तक जो है होते रहा था। तो ये तुरंत मतलब हुआ था, जैसे ही बम गिरा वैसे ही जो है उसका इफेक्ट हमको दिखा। Here you see the picture given, save me my children. तो हमारा जो ग्लोबल सो हमारी धरती जो है, ये दिख रहा है आपको अर्थ, ये ग्लोबल वार्मिंग का शिकार हो रही है। तो इसे अगर हमको बचाना है तो बहुत सारा जो है हमें हमारे जो नेचर में जो है जो भी पोल्यूशन हो रहा है उसको कंट्रोल करना करना पड़ेगा हमको। तो यहाँ पे सेव मी माय चिल्ड्रेन ऐसे बताया गया है, ठीक है। Next, so think about it.
यहाँ पे जो है थिंक अबाउट इट दिया हुआ है। If natural materials are pollutant, hmm, uh, why do we not, uh, perceive their adverse effect during their use? Hmm, तो यहाँ पे बताया गया है कि नेचुरल मटेरियल अगर पोलूटेंट्स है, हम्म, तो, uh, ये जब हम यूज़ करते हैं तब हमें उसका असर क्यों नहीं दिखता है? हाँ, so when such materials are referred as pollutant, hmm, तो ये सब जो मटेरियल्स है, हम्म, शुरुआत में हम जब नेचुरल मटेरियल यूज़ करते हैं तो वो पोल्यूटेंट होते ही नहीं हैं, लेकिन धीरे-धीरे जो अ, हमारे मैनमेड एक्टिविटीज़ की वजह से जो है, हम्म, वो सभी मटेरियल्स जो है पोल्यूटेंट होना, पोल्यूटेंट होना शुरू हो जाते हैं। तो अ, जब ये पोल्यूटेंट मटेरियल, हम्म, हम यूज़ करेंगे तो उसका असर जो है हम पे होगा ही होगा। हम्म, जैसे अ, कि हमारा नेचुरल रिसोर्सेज जो है वाटर है, हाँ, वाटर बॉडीज़ है, वो पहले पोल्यूटेंट, पोल्यूटेंट नहीं होते उसमें, लेकिन बाद में जब इंडस्ट्रीज का वेस्ट उसमें चले जाता है, हम्म, तो उसकी वजह से जो है वो पोल्यूटेड हो जाता है। और जब वो पोल्यूटेड हो जाता है और उसको जब अगर आप हमने यूज़ किया, हम्म, तो उसका असर जो है हम पे होना शुरू हो जाता है। So there is given a activity. You yourself survey your residential area and identify the polluted location. आपको खुद सर्वे करना है और जो भी पोल्यूटेड लोकेशन है उसको फाइंड आउट करना है। Try to identify the pollutant at each polluted location. और जो भी पोल्यूटेड लोकेशन आप देखोगे तो उसमें कौन से पोल्यूटेंट्स है, हम्म, उसको आपको देखना है। Okay, which type of pollutants are observe. और आप जब देखोगे, हम्म, हमारे अपने लोकेशन पे, तो कौन से कौन से टाइप के पोल्यूटेंट्स जो है आपने ऑब्जर्व किए, वो आपको बताना है। पोल्यूटेंट कौन से प्रकार के हैं वो आपको बताना है, जैसे कि ब्लैक कार्बन है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। तो इसमें से कौन सा पोल्यूटेंट है वो आपको ऑब्जर्व करना है। Then whether the pollutants are degradable और नॉन डिग्रेडेबल। अब ये भी हमें देखना है कि वो जो पोल्यूटेंट्स है, वो डिग्रेडेबल है, मतलब नष्ट होने वाला है, डिकम्पोज होने वाला है, कि नॉन डिग्रेडेबल, या ऐसा पोल्यूटेंट है जो डिग्रेडेबल नहीं होता है, नष्ट नहीं होता है। तो ये जो है आपको फाइंड आउट करना है। ठीक है, नेक्स्ट एयर पोल्यूशन। तो एयर पोल्यूशन क्या होता है वो हम देखेंगे। Plot a graph showing the proportion of a various gases in earth's atmosphere. तो हमको जो है एक ग्राफ बताना है जिसमें कि हमें बताना है, uh, कि वेरियस गैसेस जो है अर्थ एटमॉस्फेयर में जो है uh, कितने होते हैं। तो अगर ये अगर हमने ग्राफ अगर बनाया तो यहाँ पे हम देखेंगे है कि जो है नाइट्रोजन जो है वो 78% जो है हमारे एटमॉस्फेयर में होता है। और ट्वेंटी पॉइंट नाइन परसेंट जो है, है क्या होता है? ऑक्सीजन जो है हमारे एटमॉस्फेयर में होता है, ठीक है। और अदर गैसेस भी जो है वो होते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, तो वो कितना होता है? कार्बन डाइऑक्साइड इसका प्रमाण जो है zero point zero three percent होता है। और भी जो है ऑर्गन जो है वो होता है point ninety point nine three percent. तो इस तरह से और जो है ये सभी जो है अदर गैसेस कितने होते हैं? ज़ीरो पॉइंट सेवनटीन परसेंट होते हैं, ठीक है, टोटल। तो ये जो है हमारा ग्राफ बताता है कि हमारे आ, मतलब अर्थ पे जो गैसेस का प्रमाण जो है किसका कितना है, ठीक है। Next, why is it said that air is homogeneous mixture of a different gases. तो ऐसा क्यों कहा जाता है कि हमारा जो एयर है उसमें जो है होमोजीनियस मिक्सचर जो है उसे कहा जाता है, क्योंकि हमारे जो एयर में जो है बहुत सारे गैसेस जो है होते हैं, और जिसके वजह से उसे क्या कहा जाता है, homogeneous mixture of a different gases जो है कहा जाता है। सो नेक्स्ट जो है, which different hazardous gases are release through fuel combustion. Fuel में से जो है बहुत सारे गैसेस जो है वो रिलीज होते हैं, uh, मतलब हमारे सो, ये जो हजार्डस गैसेस है वो कौन से कौन से हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है, देन वाटर जो है, देन नाइट्रोजन है, देन ओ टू है, देन सी ओ है, देन एन ओ एक्स है। तो ये सभी जो है रिलीज होते हैं हम जो फ्यूल कंबशन से, ठीक है। ये सब गैसेस जो है रिलीज होते हैं फ्यूल कंबशन से, ठीक है। Contamination of a air by harmful substances like poisonous gases, smoke, particular matters, microbes etcetera is called as a air pollution. अब एयर पोल्यूशन किसे कहा जाता है? So contamination of a air, जैसे कि वाटर कंटेमिनेट होता है बहुत सारे फैक्टर से, तो वैसे ही जो है एयर भी जो है कंटेमिनेटेड होता है, खराब होता है किससे? हार्मफुल सब्सटेंसेस, कौन से होते हैं वो हार्मफुल सब्सटेंसेस? पॉइजनस गैसेस है, इंडस्ट्रीज का स्मोक है, पर्टिकुलर मैटर्स है, माइक्रोब्स है, इसकी वजह से जो है हमारा एयर POLLUTION होता है। ठीक है, रीज़न ऑफ एयर POLLUTION। अब एयर POLLUTION के क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं, तो यहाँ पे दिया है, कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं। Which factors are responsible for POLLUTION shown in the following pictures. यहाँ पे जो पिक्चर्स दिए हैं, जैसे यहाँ पे जो है फॉरेस्ट फायर दिया हुआ है, जंगल में जब आग लग जाती है तो आ, कौन से फैक्टर्स अफेक्ट होते हैं इसमें? वहाँ के एनिमल्स है, प्लांट है, आ, सभी जो है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। और इसमें से जो फॉरेस्ट फायर होता है उसमें से कौन से केमिकल्स जो है बाहर आते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड जो है बाहर आता है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, और जो स्मोक निकलता है उसमें से वो जो है अफेक्ट करता है ह्यूमन बींग्स और प्लांट्स को। तो नेक्स्ट पिक्चर जो है दी हुई cycle cyclone sorry volcano eruption की दी हुई है। तो इस वोल्केनो इरप्शन से जो है आजू बाजू का पूरा परिसर जो है वो इससे अफेक्ट होता है। और उसमें जब ये मतलब वोल्केनो इरप्शन होता है तो उसमें से बहुत सारा सॉलिड वेस्ट जो है गैसियस लिक्विड मटेरियल जो है बाहर आता है, जिससे कि बहुत सारी गैसेस जो है एटमॉस्फेयर में फैल जाती है। जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, अमोनियम क्लोराइड है, हाइड्रोजन वेपर्स, डस्ट, ये सब जो है एटमॉस्फेयर में फैल जाता है, जिससे कि लिविंग बींग्स पे जो है इसका असर होता है। नेक्स्ट जो पिक्चर है आप देख रहे हो, यहाँ पे जो है व्हीकल का जो है POLLUTION आप देख रहे हो। तो इसमें भी जो है हमारे लिविंग बीइंग पे जो है इसका असर बहुत ज़्यादा होता है। जब ये व्हीकल POLLUTION होता है तो उसमें से नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, ऐसे जो है हार्मफुल केमिकल्स जो है बाहर आते हैं, वो अफेक्ट करते हैं हमारे बॉडी पर। ठीक है, तो ये जो है तीन पिक्चर यहाँ पर दिए हुए हैं। नेक्स्ट जो है reason of air POLLUTION। Air POLLUTION के रीजंस क्या-क्या है वो यहाँ पर दिए हुए हैं। तो है एक तो नेचुरल रीजंस होते हैं और एक मैनमेड रीजंस होते हैं, दो टाइप के। फर्स्ट जो है हम नेचुरल रीजंस देखेंगे कि नेचुरली जो है एयर POLLUTION कैसे होता है। तो ये देख रहे हो आप वोल्केनिक इरप्शन। तो जब वोल्केनो हमने ऊपर पिक्चर में देखा था अभी कि जब वोल्केनो इरप्शन होता है तो उससे जो है solid, gaseous and liquid material जो है वो बाहर आते हैं। और जैसे कि वो जो मटेरियल है उसमें क्या होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, अमोनियम क्लोराइड है, हाइड्रोजन है, वेपर्स है, डस्ट है, हम्म, ये सब जो है वोल्केनिक इरप्शन से जो है बाहर आता है और ये जो है एटमॉस्फेयर को जो है पोल्यूटेड करता है। नेक्स्ट जो है अर्थक्वेक, जब अर्थक्वेक आता है तब पॉइजनस गैसेस और वाटर वेपर्स जो है वो हमारे अर्थ के अंदर से जो है बाहर आता है और इससे भी जो है जो हमारा एयर जो है पोल्यूटेड होता है। नेक्स्ट थर्ड जो है नेचुरल रीज़न कौन सा है, साइक्लोन्स एंड डस्ट स्टॉर्म। जब साइक्लोन्स आता है और डस्ट स्टॉर्म अगर आता है तो क्या होता है कि डस्ट जो है इधर उधर फैल जाता है और एयर जो है वो पोल्यूटेड होता है। सॉइल जो है वो भी जो है ख़राब हो जाता है। देन उसका और गार्बेज जो है मतलब कचरा वो जो है सब हवा में जो है फैल जाता है। Pollens, microbes are mixed with air, ये सब जो है मिक्स हो जाता है हवा में। तो इससे जो है पोल्यूशन बढ़ता है। Then forest fire, forest fires releases carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide smoke in the air, ये सब जो है हवा में जो है इससे फॉरेस्ट फायर से जो है फैल जाता है। Then microbes in air, microbes जो है spores of a bacteria, fungi are mixed with air, ये भी जो है आ, हमारे एटमॉस्फेयर में जो है फैल जाता है। ठीक है, तो ये जो है नेचुरल जो है रीजंस है एयर पोल्यूट होने के। नेक्स्ट जो है मैनमेड रीजंस जो है वो कैसे होते हैं, तो मैन के जो इंटरफरेंस जो है एयर कैसे पोल्यूट होता है, तो यहाँ पे आप देखोगे fuel, fuel one, burning of a fuel like coal, timber, LPG, kerosene, diesel, petrol releases carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide, sulphur dioxide, lead compounds etcetera are release in air. तो जब हम कोल मतलब कि कोयला और टिम्बर मतलब लकड़ियों को जब हम जलाते हैं, देन एलपीजी गैस, केरोसिन है, डीजल है, पेट्रोल है, तो इन सबको जब हम मतलब यूज़ करते हैं तो उससे क्या रिलीज़ होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज़ होता है, nitrogen oxide, sulphur dioxide, lead compounds, ये सब जो है रिलीज़ होता है एयर में और एयर जो है पोल्यूटेड हो जाता है। नेक्स्ट सेकंड वन क्या है कि burning of a solid waste. Solid waste जब हम आ, मतलब जलाते हैं या फिर एग्रीकल्चरल वेस्ट जो है तो इसको अगर हमने जलाया तो क्या होगा, it open space causes air pollution.
Etcetera in open space causes as air pollution. और ओपन स्पेस जो है, जो भी होता है वहाँ पर एयर पोल्यूशन होता है इससे, ठीक है। Then industrialisation, man made pollution वो इंडस्ट्री के वजह से भी जो है हो रहा है। तो इंडस्ट्रीज की वजह से जो है smoke is released in large quantity from a various factories. बहुत सारे फैक्ट्रियों में से जो है स्मोक रिलीज हो रहा है जिसमें कि सल्फर पाउडर है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, cotton seeds powder in air, ये जो है एयर में फैल जाता है। नेक्स्ट जो है atomic energy plants and blast. ये जो एटॉमिक एनर्जी के जो भी प्लांट्स होते हैं और जो ब्लास्ट किए जाते हैं, बॉम्ब ब्लास्ट वगैरह जो किए जाते हैं जिसमें, तो उससे क्या होता है कि use of elements like uranium है, थोरियम है, ग्रेफाइट है, plutonium, release radiations in air and thus pollution occurs. तो ये जब भी बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं या फिर एटॉमिक एनर्जी प्लांट में जो भी काम होते हैं उसमें जो है किसका यूज़ होता है, यूरेनियम है, थोरियम है, ग्रेफाइट है, प्लूटोनियम, तो ये सभी जब यूज़ किया जाता है तो उससे जो है एक बहुत ही पॉइजनस रेडिएशंस जो है हवा में निकलता है उसमें से, और हमारा एयर जो है पोल्यूट हो जाता है, ठीक है। तो ये सभी रीजंस जो है मैनमेड और नेचुरल है जिससे कि एयर पोल्यूशन होता है। There is given think about it, आपको uh, सोचना है इसे कि what are reason other than above mentioned responsible for air pollution. तो दूसरे कौन से जो रीज़न है uh, जो आपको पता है uh, जिससे कि जो है एयर पोल्यूशन होता है उसके बारे में आपको बताना है। Whether the vehicles with two stroke engine causes more pollution than four stroke engine. तो the vehicles with two stroke engine seems to create more pollution compared with the four stroke engine. So uh, uh, मतलब टू स्ट्रोक इंजन से इंजन जो है बहुत ज़्यादा uh, मतलब पोल्यूट करता है as compared to the four stroke engine. So it is due to the fact uh, the two stroke engine has high rate of a burning fuel uh, as when uh, compared with the four stroke engine. तो नेक्स्ट जो है internet my friend, collect information, collect information about larger volcan volcanoes of the world. तो आप तो लार्जर वोल्केनोज कहाँ पर होते हैं उसकी इंफॉर्मेशन लेनी है। Collect information about effect of air pollution on human health from large cities and villages from Maharashtra. तो आपको ये भी इंफॉर्मेशन लेनी है कि जो है एयर पोल्यूशन जो है ह्यूमन हेल्थ को जो है अफेक्ट करता है, तो वो सिटीज़ में और विलेजेस में, महाराष्ट्र के सिटीज़ में और विलेजेस में कैसे करता है उसके बारे में बताना है। तो यहाँ पे जो है एक Peeping in the history Uh, there had been thick fog in London uh, due to air pollution during during 5th uh, uh, and 9th December 1952. Hmm? तो फिफ्थ और नाइन दिसंबर 1952 को जो है एयर पोल्यूशन की वजह से जो है uh, बहुत थिक फॉग जो है लंदन में फिफ्थ एंड नाइन दिसंबर 1952 को हुआ था। Smoke due to be burning of coal had been mixed. Hmm. Uh, dark shadow of this uh, smog remained on the city for uh, consecutive uh, five days. Hmm. और कोयला जो है उसको जलाने के बाद में, बर्न करने के बाद में जो उससे स्मोक निकलता है, तो वो जो है डार्क शैडो के रूप में जो है सिटी में जो है फाइव डेज तक रहा था। Same situation occurred against during third and six December 1962। Same situation जो मतलब लंदन में जो फॉग की सिचुएशन हुई थी, ये थिक फॉग की, वैसे ही जो है सिचुएशन क्रिएट हुई थी थर्ड एंड सिक्स दिसंबर 1962 को। ठीक है। In 1948 Petersburg was named as black city. तो 1948 में जो है पीटर्सबर्ग को जो है ब्लैक सिटी कहा गया when smoke and soot caused night like situation during day time. तो ब्लैक सिटी क्यों कहा गया? क्योंकि स्मोक जो है वो पूरी तरह से ऐसा फैल गया था जिससे कि मतलब रात लगने लगी थी दिन में भी। तो हाँ, ये सब जो है एयर पोल्यूशन के एग्जाम्पल्स जो है हमने देखे थे, देखे अभी। ठीक है। यहाँ पे जो है एक टेबल दिया हुआ है, एयर पोल्यूटेंट्स कौन से कौन से होते हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। Then sources, वो कहाँ से आते हैं, ये एयर पोल्यूटेंट जो है वो कहाँ से आते हैं और उसका इफेक्ट क्या होता है वो हमें जो है इस टेबल में बताया गया है। जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, ये जो है फैक्ट्री से निकलता है, एंड मिनरल ऑयल्स जो है कोल है या मिनरल ऑयल्स है, फ्यूल के लिए जब हम यूज़ करते हैं तो वो जो फैक्ट्रीज होती है उसमें से जो है सल्फर डाइऑक्साइड निकलता है। और इससे जो इफ़ेक्ट क्या होता है हमारी बॉडी पे, इरिटेशन ऑफ आइज, आई आँखें जो है जलने लगती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है हमारा जब हम सांस लेते हैं तो उसमें भी जो है डिस्टर्बेंस आता है, एक्सेस म्यूकस, कफ, ब्रीथ के प्रॉब्लम जो है हमको होने लगते हैं, मतलब सर्दी खांसी होने लगती है, ब्रीदिंग में जो है हमको तकलीफ होने लगती है। ठीक है। नेक्स्ट जो है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सोर्सेस कहाँ से निकलता है, ये Vehicles and industrial smoke, जो व्हीकल से निकलता है और इंडस्ट्रीज के स्मोक से जो है धुएँ से निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड। और उससे हमको क्या अफेक्ट होता है, load oxygen level, oxygen level जो है हमारे शरीर में कम हो जाता है। Carrying capacity of a blood, मतलब जो ब्लड की कैपेसिटी होती है तो वो जो है वो कम होने लगती है। Then oxides of a nitrogen, ये कहाँ से आता है, व्हीकुलर स्मोक, मतलब गाड़ियों के धुएँ से ये जो है निकलता है ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन। और इससे क्या होता है, irritation of a respiratory tract, हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो होती है उसमें जो है इरिटेशन मतलब जलन होने लगती है, और लंग्स भी जो है हमारे अफेक्ट होते हैं। Particular matters, particular matters source कहाँ से है इसका, व्हीकल है और इंडस्ट्रियल स्मोक से ही निकलता है। उससे भी जो है रेस्पिरेटरी हमारे डिसीजेस जो है बढ़ जाते हैं। डस्ट, डस्ट पार्टिकल्स जो है कहाँ से आते हैं, व्हीकल से आते हैं और इंडस्ट्रियल स्मोक से आते हैं। और इससे जो है सिलिकोसिस जो है हमको होता है। देन पेस्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स जो है फार्म्स में यूज़ होते हैं, तो ये कहाँ से आता है, production and use of a pesticide, जहाँ पे पेस्टिसाइड बनाए जाते हैं और जहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, तो वहाँ से जो है ये पेस्टिसाइड्स का अफेक्ट हमको होता है। और मेंटल वीकनेस होने लगता है, मतलब और, और death due to due to prolonged exposure, उसके कांटेक्ट में अगर हम बहुत ज़्यादा uh, मतलब टाइम बिताएँगे तो जो है हमारी डेथ भी जो है इससे हो सकती है। ठीक है। नेक्स्ट, मीथेन, इंडस्ट्रियल लीकेज की वजह से जो है मीथेन गैस निकलती है। पॉइजनिंग होता है, मतलब पॉइजन हो जाता है उससे, स्किन कैंसर्स होते हैं, अस्थमा होता है, रेस्पिरेटरी डिसीज जो है वो होने लगते हैं इससे। ठीक है, तो मीथेन गैस जो लीक होती है वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। ठीक है। Next, do you know worst ever industrial accident has been occurred in Bhopal. तो ये जो है इंडस्ट्रियल लीकेज का जो एक एग्जांपल दिया है, worst ever industrial accident has been occurred in Bhopal on the night of second December 1984। तो सेकेंड दिसंबर 1984 को जो है भोपाल में गैस जो है मतलब पॉइजनस गैस जो है लीक हुई थी। और कब हुई थी वो, नाइट में, लोग जब सो रहे थे तब जो है ये गैस लीक हुई थी। और eight thousand people had been died due to accidental gas leakage, और एट थाउजेंड पीपल जो है उसमें जो है गैस लीकेज की वजह से मर गए थे। Collect more information about, about Bhopal gas accident, discuss the nature of accident, reason आफ्टर इफेक्ट, प्रिवेंशन मेजर्स, ये सब जो है आपको, अगर आप इंटरनेट से इंफॉर्मेशन निकालोगे तो इसके बारे में जो है डिटेल मिलेगा। हम्म, मतलब ये एक्सीडेंट हुआ कैसे, उसका रीज़न क्या था, आ, और जब वो लीक हुआ उसके बाद में जो है इफ़ेक्ट कैसे कैसे हुए थे, हम्म, और जो है प्रिवेंटिव मेजर्स क्या-क्या यूज़ किए गए थे तब, हम्म, तो ये सब इंफॉर्मेशन आपको निकालना है, ठीक है। Effects of air pollution on plant and animals. अब एयर POLLUTION का जो है इफेक्ट प्लांट्स पे और एनिमल्स पे कैसे होता है। प्लांट्स में जो है स्टोमेटा गेट क्लोज, हमारे जो प्लांट का स्टोमेटा जो होता है वो जो है क्लोज हो जाता है, slowing down a rate of a photosynthesis, और जो प्लांट का काम होता है फोटोसिंथेसिस करना और खुद का खाना बनाना, तो वो भी जो है उसका रेट जो है स्लो हो जाता है। ग्रोथ इज रिटार्डेड, उसकी ग्रोथ नहीं होती है प्लांट की, और लीव्स जो है वो गिरने लगते हैं और येलो होने लगते हैं। एनिमल्स पे जो है रेस्पिरेशन इज एडवर्सली अफेक्टेड, उसका रेस्पिरेशन जो है एनिमल्स का, सांस लेना जो है वो उस पर अफेक्ट होता है, और इरिटेशंस ऑफ आइज, और आई आइज जो है हमारी जलने लगती है, ठीक है। What is important of a ozone layer, ozone layer का जो है हमारे सो हमारे एनवायरनमेंट के लिए जो है ओजोन लेयर कितना इम्पोर्टेंट है। सो ओजोन लेयर जो है हमारे अर्थ को प्रोटेक्ट करता है हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेस से, जो सन से निकलते हैं। Okay, without the ozone layer in the atmosphere life on earth would be very difficult. और ओजोन लेयर अगर नहीं होगी तो हमारे अर्थ पे जो है जो लाइफ है वो जो है डिफ़िकल्ट में आ जाएगी। Plant can not live and grow in heavy ultraviolet radiation. और ये जो हेवी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जब होगा हमारे धरती पे, तो उससे जो है प्लांट ग्रो नहीं करेंगे, और जो है nor can the planktons that serve as food for most of the ocean life. और हमको जो है फूड जो है वो नहीं मिलेगा, हमारी ओशियन लाइफ को भी जो है फूड नहीं मिलेगा। So this is the reason ozone layer is very important for us. Okay, what are reason for depletion in ozone layer? So, uh, the reason for depletion in ozone layer is, uh, uh, that um, when, uh, chlorofluorocarbons, um, CFS, um, um, and halons, um, gases firmly found in um, aerosol spray cans and refrigerator, uh, refrigerants um, are released into the atmosphere. Um, so, uh, इसका जो है ये रीज़न है, ठीक है। सो, यहाँ पे जो है हम ये हमारा फर्स्ट पार्ट जो है ख़त्म कर रहे हैं, और इसका सेकंड पार्ट जो है हम जल्दी ही दे देंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, RAJARSHEE CLASSES को जो है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा हम्म, चैनल को, और जो है बेल बटन पर भी क्लिक करना पड़ेगा जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाएंगे। हम्म, इसका नेक्स्ट पार्ट भी जो है आपको जल्द ही मिल जाएगा। So thank you for watching this video. Have a nice day.